नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि हमारे क्वार्टर थ्री सीरीज चल रही है रिजल्ट की, तो उसके अंदर DCM nouvelle लिमिटेड का जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए, कंपनी की मैं वेबसाइट पे हूँ। उससे पहले आपने अभी का अब अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो DCM nouvelle लिमिटेड के बारे में बात करते हैं तो कंपनी किसके सेक्टर की है, textile कंपनी सेक्टर सेक्टर की कंपनी है। और कंपनी क्या करती है, कॉटन यार्न को मैन्युफैक्चर करती है। कॉटन यार्न्स को मैन्युफैक्चर करती है कंपनी। textile कंपनियों में आपने तेज़ी देखने को मिली होगी। और लास्ट हमने अभी जो एक और कॉल दिया था textile में, वो भी हिट होने पर तैयार है। तो डेफिनेटली देखिए, textile शेयरों के अंदर तेज़ी देखने को मिल रही है आपको। तेज़ी की वजह क्या है, गवर्नमेंट का बहुत अच्छा सपोर्ट मिल रहा है। गवर्नमेंट की जो अनाउंसमेंट आ रही है डे बाई डे, उससे बहुत सारा बेनिफिट मिल रहा है। और जो फ्राइडे को जो कॉल, जो फ्राइडे को न्यूज़ आई थी textile कॉटन यार्ड के अंदर यार्न्स को लेकर गवर्नमेंट की तरफ से, उससे इसमें तेज़ी देखने को मिली है। और डीसीएम के अंदर जो तेज़ी देखने को मिली है, पाँच परसेंट सट के मार्केट में बंद हुआ था फ्राइडे के दिन, उसकी वजह भी एक न्यूज़ आई थी, उस वजह से इसमें तेज़ी देखने को मिली थी। अब देखते हैं इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कैसा आया। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो इसका जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है उसके बारे में बात करते हैं तो कंपनी के वेबसाइट में मैंने आपको बताया था कंपनी किस सेक्टर में क्या करती है। तो अब चलते हैं इसका रिजल्ट कैसा है उसके ऊपर बात करते हैं। तो ये देखिए, मैंने इसका Bse पे लेटर ओपन कर रखा है। कल के दिन इसका जो लेटर अनाउंसमेंट हुई है उसके बारे में बात करते हैं। तो ये देखिए, पंद्रह जनवरी दो हज़ार बाईस को Nse Bse दोनों पर रजिस्टर्ड है कंपनी। तो इसका जो रिजल्ट आया उसकी बात करते हैं। तो इसकी जो सबसे पहले अर्निंग देखेंगे किस में आई है, लैक्स के अंदर आई, किस में आई करोड़ में, वो समझते हैं। ये देखिए, इसकी जो अर्निंग आई है टोटल वो लैक्स के अंदर आई है। आप समझते हैं इसके रिजल्ट कैसा रहा इस क्वार्टर थ्री का दिसंबर के अंदर। तो इनकी टोटल सेल हुई है तेईस हज़ार दो चार सौ चौहत्तर लाख की इनकी टोटल सेल हुई है इस क्वार्टर में। और लास्ट क्वार्टर में इनकी सेल थी चौबीस हज़ार चार सौ तिरपन थी, यानी क्वार्टर क्वार्टर सेल में गिरावट देखने को मिली है। अब लास्ट ईयर देखेंगे तो पंद्रह हज़ार तीन सौ बयासी, तो ईयर ईयर वाइज सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है आपको। तो लास्ट ईयर सेल थी पंद्रह हज़ार तीन सौ बयासी, वो बढ़ के हुई है तेईस हज़ार चार सौ चौहत्तर। और लास्ट क्वार्टर सेल थी चौबीस हज़ार चार सौ तिरपन, वो घट के हुई है चौ तेईस हज़ार चार सौ चौहत्तर। तो ईयर ईयर वाइज सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है, but quarter quarter wise sale में गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं एक्सपेंस की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में एक्सपेंस टोटल उन्नीस हज़ार दो सौ सतहत्तर हुआ है। और लास्ट में था, लास्ट क्वार्टर एक्सपेंस था अठारह हज़ार नौ सौ सात था, यानी क्वार्टर क्वार्टर वाइज एक्सपेंस में बढ़त देखने को मिली है। और लास्ट ईयर था तेरह हज़ार सात सौ पैंतालीस और बढ़ के हुआ उन्नीस हज़ार दो सौ सतहत्तर। ईयर ईयर वाइज भी एक्सपेंस बढ़त देखने को मिली है, क्वार्टर क्वार्टर वाइज भी एक्सपेंस देखने को बढ़त देखने को मिली है। अब इसके अंदर और क्या है, देखिए ऑपरेशन प्रॉफिट जो इनको आया है टोटल, वो देखिए इनका ऑपरेशन प्रॉफिट जो आया इनको देखिए इस क्वार्टर में इनको ऑपरेशन प्रॉफिट आया है इकतालीस चार हज़ार एक सौ सत्तानवे का इनका ऑपरेशन प्रॉफिट आया है और लास्ट क्वार्टर में इनका ऑपरेशन था पाँच हज़ार पाँच सौ छियालीस लाख का और लास्ट ईयर था एक हज़ार छः सौ सैंतीस लाख का। तो देखिए year year wise operation profit में अच्छी खासी बढ़त देखने को मिल रही है। लास्ट ईयर था एक हज़ार छः सौ सैंतीस, वो बढ़ के हुआ है चार हज़ार एक सौ सत्तानवे। और क्वार्टर क्वार्टर वाइज देखेंगे लास्ट क्वार्टर इनका ऑपरेशन प्रॉफिट था पाँच हज़ार पाँच सौ छियालीस, वो घट के हुआ है चार हज़ार एक सौ सत्तानवे। तो ईयर ईयर वाइज तो बढ़त देखने को मिली ऑपरेशन प्रॉफिट में, बट क्वार्टर क्वार्टर वाइज अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है। अब चलते हैं इनका ऑपरेशन नेट प्रॉफिट कितना है, तो इस क्वार्टर में इनको नेट प्रॉफिट आया तीन हज़ार पिचासी लाख का और लास्ट क्वार्टर में था इनका चार हज़ार एक सौ इकतालीस लाख का और लास्ट ईयर था एक हज़ार दो सौ सत्ताईस। तो ईयर ईयर वाइज तो अच्छी खासी इजाफा देखने को मिल रहा है आपको नेट प्रॉफिट के अंदर भी। देखिए लास्ट नेट प्रॉफिट था लास्ट ईयर बारह सौ सत्ताईस, वो बढ़ के हुआ है तीस पचासी और लास्ट क्वार्टर था इकतालीस इकतालीस, वो बढ़ घट के हुआ है तीस पचासी। तो ईयर ईयर वाइज तो अच्छा खासा रिजल्ट के अंदर इंपैक्ट देखने को मिला, क्वार्टर क्वार्टर वाइज डाउनफॉल देखने को मिला नेट प्रॉफिट के अंदर भी। अब अर्निंग पर शेयर पे चलेंगे तो लास्ट इस क्वार्टर में अर्निंग पर शेयर है सोलह पॉइंट इक्यावन, तो लास्ट थी बाईस पॉइंट सोलह और लास्ट ईयर थी सोलह छः सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स। तो टेन दस गुना बढ़त देखने को मिली है ईयर ईयर वाई में। बाकी क्वार्टर क्वार्टर वाई अच्छा खासा गिरावट देखने को मिली है पाँच परसेंट ई पी एस में। तो देखिए समझिए इसमें और कोई न्यूज़ तो आई नहीं है, कोई कंपनी ने डिविडेंड तो दिया नहीं है। बाकी देखिए सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है आपको, सेल में थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिला है, बाकी कोई शेयर का रिजल्ट काफ़ी ख़राब नहीं आया है। क्वार्टर क्वार्टर वाइज थोड़ा सा डाउनफॉल है, यानी दस परसेंट की गिरावट है रिजल्ट के अंदर। बाकी ईयर ईयर वाइज अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है। तो ईयर ईयर वाइज मेन कंपैरिजन करता है ईयर ईयर वाइज कैसा हमारा अब ट्रेंडिंग चल रहा है कि लास्ट ईयर के बिहाफ पे इस ईयर कैसा अब ट्रेंडिंग देखने को मिला है। तो ईयर ईयर वाइज काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है, क्वार्टर क्वार्टर वाइज काफ़ी डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, यानी दस परसेंट का फर्क है डिफरेंस है सर, चाहे सेल में देख लीजिए, चाहे नेट प्रॉफिट में, चाहे ईपीएस के अंदर। बाकी ईयर ईयर वाइज काफ़ी अच्छा अप ट्रेंडिंग है, क्वार्टर क्वार्टर वाइज थोड़ा सा बहुत डाउन है दस परसेंट के आसपास, तो थोड़ा बहुत चलता है। और इसका मार्केट कैप क्या है वो समझता है सबसे पहले। तो देखिए इसका मार्केट कैप है Nse Bse दोनों पर रजिस्टर्ड है। तो इसका मार्केट कैप है सात सौ इक्कीस करोड़ रुपए का। स्टॉक पी चल रहा फाइव पॉइंट सेवन टू का, स्टॉक आर ओ सी इसका चौदह पॉइंट पाँच परसेंट का, बुक वैल्यू इसकी एक सौ छत्तीस एक सौ छत्तीस रुपये की है और R O return of equity इसकी है अट्ठारह पॉइंट वन परसेंट की। डिविडेंड कंपनी नहीं देती है और कंपनी की फेस वैल्यू दस रुपये की है। कंपनी ने ऑलमोस्ट अपना कर्जा खत्म किया है, सबसे अच्छा इंडिकेशन है कंपनी के अंदर। Company quarter quarter wise result अच्छी दे रही है, ये भी बहुत अच्छी बात है। अब कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं कैसे चल रही है इसकी, इस क्वार्टर में कैसा फेर बदल रहा है वो समझते हैं। तो देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न दिसंबर क्वार्टर के अंदर देखिए सितंबर क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग थी पचास पॉइंट पंद्रह, वो घट के हुई है पचास पॉइंट आठ। तो ये एक ये नेगेटिव साइन देखने को मिल रहा है, बट एक पॉजिटिव साइन और है प्रमोटर होल्ड, होल्डिंग पैटर्न में। देखिए एफ I ने अपनी होल्डिंग जीरो पॉइंट इक्कीस से बढ़ाकर जीरो पॉइंट एटी नाइन कर दी, ये बहुत अच्छा इंडिकेशन है। डी I S की होल्डिंग सेम है सिक्स पॉइंट फिफ्टी थ्री, तो डी I S की सिक्स पॉइंट फिफ्टी थ्री इस क्वार्टर में सेम है। और पब्लिक की होल्डिंग फोर्टी थ्री पॉइंट इलेवन वो घटके हुई है फोर्टी टू पॉइंट फिफ्टी। तो देखिए सबसे अच्छा इंडिकेशन क्या, अगर प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग थोड़ी सी घटाई है तो एफ I S ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ करी है। देखिए प्रमोटर डिक्रीज़ करा तो एफ I S ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ करी, तो ये भी काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है। और क्या है इसके अंदर, और कुछ तो है नहीं, शेयर काफ़ी अच्छा, रिजल्ट काफ़ी अच्छा, कंपनी की बहुत अच्छे मैनेजमेंट है और company day by day growth कर रही है, एक MultibaggarShare के रूप में साबित हुई है कंपनी। आने दो तीन साल के अंदर बहुत अच्छे रिटर्न दे चुकी कंपनी, क्योंकि ये शेयर देखेंगे आप तो 2020 के बाद से ही चलने पर स्टार्ट हुआ है। अब उसमें और कितनी तेज़ी हुई वो देखते हैं। तो देखिए ये फ्राइडे के दिन क्या रहा इसका ट्रेडिंग सेंस। देखिए इंडिया में इसका हेडक्वार्टर कब से कंपनी उन्नीस सौ इक्यावन ट्रस्ट कर सकते हैं हम। तो देखिए ओपन होता तीन सौ छियासठ रुपये पर फ्राइडे के दिन, हाई मारा तीन सौ छियासी रुपये दस पैसे का, यानी इसे तीन सौ छियासी पे क्लोज हुआ पाँच परसेंट की तेज़ी के साथ। लो मारा तीन सौ चौंसठ रुपये पच्चीस पैसे का। इसका फिफ्टी टू हाई है तीन सौ छियासी रुपये दस पैसे का, फिफ्टी टू लो है इकसठ रुपये पचास पैसे का। तो आप देखिए अपने फिफ्टी टू हाई को ब्रेक करा इसने फ्राइडे के दिन ही। इसमें देखिए इसका फ्राइडे के दिन हाई था तीन सौ छियासी रुपये दस पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका तीन सौ छियासी रुपये दस पैसे का। तो इसमें तेज़ी तो बरकरार रहने वाली है, क्यों अभी थोड़ा समझा दो थोड़ा चार्ट पर जाके। तो देखिए पाँच दिन में अभी तक इसने हमारे को ग्यारह परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, वन मंथ के अंदर अभी तक इसने पैंतालीस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, सिक्स मंथ के अंदर अभी तक एक सौ बत्तीस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, ईयर टू डेट के अंदर अभी तक इसने बत्तीस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। अब इसके अंदर और क्या इंडिकेशन है वो समझते से पहले सब चलिए अब इसके चार्ट पे चलते हैं। तो देखिए डेली चार्ट पे जो इंडिकेशन दिख रहे हैं ये अभी अपने फिफ्टी टू हाई पे चल रहा है और देखिए कोई भी गिरावट के इंडिकेशन नहीं दिख रहे हैं, बस थोड़ा सा रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को मिलेगा। अगर गिरता है तो ये अगर ये आपको तीन सौ बत्तीस, तीन सौ तीन सौ बत्तीस से तीन सौ पचास से लेकर तीन सौ तीस के बीच में मिलता है आपको, तो डेफिनेटली इसमें बाय करिए, क्योंकि यहाँ पे करेक्टिव लेवल पे यहाँ पे करेक्शन है, यहाँ पे करेक्शन यानी इस पे सपोर्ट जो बन रहा है तीन सौ तीस के आसपास बन रहा है। तीन सौ तीस और तीन सौ पचास के लेवल पे आपको मिलता है तो इसमें बाय करिए। बाकी मुझे लगता है दस दिन के अंदर चार सौ तक के लेवल दिखा सकता है। अगर आपके पास ये है तो इसमें होल्ड रखिए, पैसा बने रखिए, आप फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। तो थोड़ी गिरावट में बाइंग करिए, क्योंकि अभी चल चुका है शेयर, इसमें गिरावट थोड़ा बहुत डाउनफॉल देखने को मिलेगा आपको, ज़्यादा नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि रिजल्ट ज़्यादा ख़राब नहीं है, अच्छे हैं, ईयर ईयर काफ़ी अच्छे हैं, क्वार्टर क्वार्टर में थोड़े से डिफरेंस है, बाकी शेयर में अप ट्रेंडिंग देखने को मिलेगा। चार सौ तक के लेवल के बाद इसमें करेक्शन आएगा, चार सौ पंद्रह पर चार सौ बीस के आसपास में करेक्शन आएगा। तो आप इसमें अगर एग्जिट करना चाहते हो तो चार सौ बीस तक के लिए इसे टारगेट रखिए इसे पोर्टफोलियो में, बाकी इसके बाद एग्जिट कर सकते हैं। बाकी कंपनी अच्छी है, फंडामेंटल अच्छा है, कंपनी में तेज़ी बरकरार है और ट्रेंड तेज़ी का कंपनी के अंदर कोई गिरावट का नहीं है। मेरा मानना है कि आप इसमें है तो इसमें होल्ड रखिए, इसमें सेल करना चाहते हो तो आप तीन सौ बीस के बाद चार सौ बीस के बाद इसमें एग्जिट करने की सोचिए, उससे पहले नहीं, क्योंकि गिरावट जो आए देखो तीन सौ बीस पे या तीन सौ तीस पे आप लोग इसमें करेक्शन के बाद ऐड ऑन कर सकते हैं। बाकी मेरा मानना है दस दिन के अंदर चार सौ तक के लेवल आपको इजी दिखा देगा, जिस तरह से रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.